क्लियर करो कितने लौट हजार सो आदमें को देगा अंधी धुन मैं दे नहीं सकता है लोग अंधे और गुंगे बनके अप्लिकेशन दालने सकता है किसको मिल रहा है पैसा घर बैठे किसको मिलेगा क्यों लेना चाहिए तो गाड़ी कार का मतलब कमर्शियल कार में देते हैं किसको देते हैं मेहनत बढ़के पैसा हासिल करो, ये भीक में नहीं जमा है, फुगुट में भी नहीं जमा है, ऐसा मत लिजिए, ये मैं चाहरा हूँ कि मसाजिदों से, फला से, फला जगा से उसका एलान हो, मंत्रियों के ये मेलियों के चिट्टी नाप आते हैं, क्योंकि लोगों को, पचास हजार लोगों में, क्या पांच आदमी को मिल रहा है, रिसेंटली रियासत करनाटक की गवर्मेंट ने, मैंनाटी के लिए, स्कीम जारी की गए, जिसमें, बहुत सारे कार्स वगएरा, मैंनाटी को हासिल होंगे, एक किस तरह का मैंनाटी पाइदा उठाएं, इस मोखे का, रुपे सबसीडी, कार लो, ट्रांसपोर्ट, कमर्सियल गाडी लो, पांच लाग तक का लोन, इंट्रेस्फिरी लोन देंगे, बहुत अच्छी स्कीम है, बहुत बढ़िया स्कीम बनाएं, जो भी हो मैनारीटी में, और मैनारीटी में, दलित, क्रिष्टियन, दलित हो या ना हो, मुस्लिम, ऐसा जैन, ऐसा भूच से खावम मिलकुआती है, इसमें दस से पन्रह हजार कोर रुपे तक का बजट भी होनरेबल चीफ मिनिस्टर बताये थे, वो हो रहा है, इसमें अच्छा सा स्कीम कर रहे हैं, महर बात क्या है, तो ये खुला नहीं है, कौन, कहां से इलिजिबिलिटी आदार काट दो, बीपिल काट दो, फलान दो, ये सुभी ठीक है, कितने गाड़ी देंगे, कितने डिस्टिक्ट में देंगे, कितने एरिय में देंगे, इसको कौन साइन करना पड़, आनलाइन में चल रहा है, पचास हजार से लाग रुपया, स्कालर्श हुकुमत से मेरी अपील है, मेरा हंबल रिकोईशन है, पर क्लियर करो, कितने लाग हजार सो आदमे को देगा, अंधी धुन में दे नहीं सकता है, लोग अंधे और गुंगे बनके अप्लिकेशन दालने सकते हैं, किसको मिल रहा है पैसा, घर बैठे, किसको मिलेगा, क्यों लेना चाहिए, तो गाड़ी कार का मतलब, कमर्शियल कार में देते हैं, किसको देते हैं, क्या इसको यमेले के लोग को देते हैं, यहने पोलिटिकल कैडर को देते हैं, कितने यमेले हैं, यहने 224 यमेले हैं, करनाटक में, तो क्या 224 यमेले में, यह को चार देंगे, तो चार देंगे तो जो भी ओ, यह नहीं नो सो कार देंगे, यह नो सो यह बोसे कार देंगे, कि मेले का इन्वालमेंट नहीं है, डेरेक्ट मिनिस्ट्री अगा, जो हनरे बुल सीयम अनौन्स किये, उनसे ही आगा क्या? यह क्लियर नहीं है क्लियर करना चाहिए और जो बात है वो चीज में मुसल्मान को कितना मिलेगा कहां मिलेगा मसाजिदों में मदरसों में हर जगा बोला जा रहा है कि मिलना चाहिए यह चीज देना चाहिए अपले ही करो यह करो वो करो तो मसाजिदों में ये नहीं बोला जा रहा है कि बच्चे मासूम मुसल्मान के पढ़के 90% मार्क लो मुसल्मान के मैं मेरे बेटे से या न मैं खुद ये मेरे क्या बोलते हैं इसको मेरे खांदे घट है मेरे को ताखत है मेहनत पढ़के लियो मेहनत पढ़के पैसा हासिल करो ये भीक में नहीं जमा है फुगुट में भी नहीं जमा है ऐसा मत लिजिए ये मैं चाहरा हूँ कि मसाजिदों से फलान से फला जगां से उसका एलान हो मंत्रियों के इम्मेलियों के चिट्टी ना बाते हैं क्योंकि लोगों को पचास हजार लोगों में क्या पांच आदमी को मिल रहा है दो आदमी को मिल रहा है किसको को गुंगे बन रहे हैं ये भूती कन्फीजन बना है और लोग भूत से लोग जमा हुए हैं हर गल्ली में हर क केमडीसी में हर पेपर अखबार लेके देखते फिर रहें मुसल्मान के लोग व्यापारी लोग बच्चे लोग बेवाएं तमाम यह बात कौन क्लियर करेंगे लिए करते हैं उसाथर बना तौन केवस्ट में गुम रा कर रहें हैं अब प्र stinks बड़ें किसने लेका। अप्लिकेशन भरके दालेंगे तो आ हनलें में दिखेगी यहालान में कापी कार के केमडीसी अफिज में रखा जाएगा तो इसमें क्लिक इसका होगा। क्या है। यह । इसको मिलना है। किसको देते हैं। कितने देते हैं। किभने करना चाहिए।।ध। दुसरे लोगों को झाहिछ क्यू देना है। तो खुला वो नहीं बोलेंगे, चीफ मिनिस्टर साफ, मिनिस्टर साफ, कमीटी के, आदमी जो काम कररे हैं, ये मंत्री के निचे, ये लोग नहीं बोलना, आलम पाशा बोलेगा, आप मेहनत करो, आप ताखत वाले हैं, आप इलम वाले हैं, अल्ला आपको इलम दिया है आपको जब तक जिसम में ताखत होगी यह नहीं मुसल्मानों को खुसुसन यह पैसा क्यों हासिल करेंगे जो महिनत यह मांदारी की महिनत से जो मिलता है वो चार लाग तीन लाग से नहीं तीस क्रोड के ज्यादा भी मिलेगा वो अतनी खुशी भी हासिल होगी आपको वो आपका हख होगा हखुख होगा यह जो गैंबलिंग में दस हजार आदमी दाला है इसमें दो आदमी को आया और जो क्या पार्टी का कैडर है क्या खुला वोपन से बोलना चाहिए हुकुमत में क्या भई इसमें बीजेपी के जंडे के साथ जो मेले साइन करेगा क्या कांग्रेस के जंडे के साथ जो मेले किसके पास साइन लेना है क्या नहीं लेना है खुला करना है वोपन रहना है वोई मेरी अपील है वोई में अपील करूँगा के लिए हर जगा हर डिपार्टमेंट के जगा क्यूं लगती है जैसा कोविड के इंजेक्शन डालने के लिए पहले हर जगा पे 100-200 की इंजेक्शन को लंभी क्यूं लगती 500-2000 देते थे ऐसा हो रहा है तो इसमें ब्रोकर्स हैं क्या तो नहीं है तो खुला करोना कभी लोग हैं ब्रोकर्स गंदे होते हैं गवर्मेंट नहीं सरकार नहीं अपरंजी में कोई एक टिप का भी गलत नहीं रहता है सरकार में तो सरकार का commitment क्या है सरकर क्या चाहती है ये खुला होना चाहिए आप कारों की बात आप कार करें कि टैक्सी commercial गाड़ी कितने लोगों को दिये ऐसा लाटरी है क्या नहीं देंगे कितने हजार कितने डिस्टिक्ट कितने टालुक कितने मोहले कितने यमेले बोला है या तब ही आलम पाशा पूछता है हुकुमते करनाटिक से नहीं हुकुमते खल्की मुसल्मान के जमात से बोलता हूँ कि आप मेहनत पढ़के कमा होना जब बुजरुग हो गए बुजरुगों को कोई तपखे से पूछना नहीं है बुजरुग है आप आपका हख अल्ला की दर से भी पहुंचाएगा आपके आउलाद से पोँचाएगा अल्ला दोलत दालेगा खुषियां दालेगा तो ये फुगुट का माल लेने के लिए हमें कामपिटिशन नहीं करना है वो भी अल्ला के ओपर छोड़ दे जो देगा वो मिलेगा तो नहीं तो जब तक हमें घट है हमें इलम वाले हैं मेरी सूच है आलम पाशा कि जो लोग लग रहे हैं तो ये मिले का सिगनिचर, कैटेगरी कैडर्स ऐसे लोगों को मिलेगा तो ये लोग मुसल्मान बनना मेरी खाहिश नहीं है नमाजी लोगों को नहीं है बुजरुक लोगों को नहीं है, इस्टूडंस को नहीं होना चाहिए, तो इसका खुला होना चाहिए, कार कितना निकलेगा, ट्राक्टर याने कमर्शियल वहिकल कितना निकलेगा, कितने को दिये हैं, कैसा देते हैं, उसका लिस्ट डेकलर होना चाहिए, अप्लिकेशन में भ कि इसको इन्फिनाइटी यानि इसका मतलब मतलब ही पाइसा कितना है कितना देंगे सिर्फ कांग्रेस के मेलियों को देंगे क्या भाजपा के मेलियों को देंगे जेटेस को देंगे किसको किसको देंगे क्या नहीं देंगे अवाम को देंगे जो आवाम जनता आपको वोट कि वो बात खुला नहीं है, कार देंगे, केमडीसी का फंड पचास हजार लाक रुपे देंगे, बच्चों को देंगे, वो तरीखा ठीक नहीं है, क्यों मैं बरसातों में, धूपों में, हया के साथ, एक बैकू बच्चा क्यों खड़ेगा, क्यों जाएगा, उसको क्लारिफे कर करो, कि यह मार्क लेगा, तो यह चीज है, 98% में नीट पास करेगा, CET पास करेगा, यह है, इसा आप इसमें एकदम गैडलेंज बनाएए, एलान करो, हर आखबार में, हर मीडिया में, कोई यह पर्चे आप मस्जिदों में देते हैं, मस्जिद के जो कमिटी वाले, करते हैं, दड़ा के तरफ करते हैं, पूरी स्यासत मसाजिदों से चलाते हैं, मदरसों में चल रही है, चायें के दुकानों में रखते हैं, चिट्टिया में, और तमाम बना के, यह काम, फॉलिटिकल लोग, मंत्री लोग, यमेले लोग करने दो, मुसल्मानों का काम नहीं ह हुकुमत वो नहीं करती है, यह बीच के लोग करते हैं, मुसल्मानों को चाहिए, यह चीज़ों के उपर उमिद हटा दो, उमिद आपनी मेहनत के उपर, अपनी चीज़ के उपर, आप आज भी राजी हो जाएए, यह राजी में हर आदमी को मिलेगा, हमें जब तक ताखत वाले हैं, हमें कमा के लेने की, बच्चों से कमा को लेने की, यही खाहिश मुसल्मान तबखे को देना चाहिए, मुसल्मान के माने हुए लीडरों, नायब सदरों, मसाजिद के कमिटी वाले तो पूरी सियासत करते हैं, सियासत में उतर गए, खड़के बयान में आ गए है, मौजन को इमाम को उठा के बाजुक बिठा दे, उन्हों खुद बोल दिये ये ले लो ये नहीं बोलते, ये बच्चे फिरते फिरते उनकी इलम गई, उनकी जित का मतलब नहीं रहता है इस तमाम काम करते हैं, चाहिए मुसल्मानों को बगाइर के M.D.C. के, बगाइर मैनारिटिस के नाम लिये हुए जीना सिखना चाहिए ये कैसी नो, ये गैम्लिंग, ये लाटरी सिस्टम कहा है, उसका क्लारिटी होना चाहिए जिसको मिलता है, जो लेता है, जिसका रेकमेंडेशन चाहिए, हर चीज ये मिले से ही हो रहा है क्या, उसका भी क्लियर होना चाहिए तो फाइल जमेगी हजारों लखों में, पैसा जाएगा कितने आदमें में, क्या खानून में, क्यूं च्छपा रहे हैं, क्यूं ये चीज़ के पिछे, जो मुसल्मान के ताखत, ताजा खुन वाले, क्यूं भागा दोड़ी करें, इसमें कौन घद्दारी करते हैं, क्या जानना पड़ेगा, जब वो खुद दलाली कर लिए, तो ये स्कीम में मतलब नहीं है, अवाम में मतलब नहीं है, अवाम के वोट में मतलब नहीं है, वोट देना हमारा काम, मुसल्मान का काम सिर्फ वोट देना है, लेना नहीं है, लेना अल्ला से लेना है, अल्ला देगा, जब तक हमें घट हैं, मुसलमानों को, कोई DC, कोई BC, कोई OBC नहीं चाहिए, ज़रूरत नहीं है, मगर होगी, तो सही रास्ते में जाके, वो लेंगे, आज रास्ता फुटा आए, रास्ता कन्फ्यूज रहे हैं, हमें जो सूच के जा रहे हैं, प्लेन में जाएंगे, मक्के मे के लिए जिद्दा में प्लेन उतरेगी, राजस्तान के घाट में, डेजेट में, बालू में उतारके, यही मक्का, यही मदिना करके, बोलने वालों में, पांच हजार ने, पांच सो में बुलाके गई तो भी, कोन भी जाएंगे नहीं, और डेजेट में भी उतार दिये, व इसकी पूरी जिंदगी का पैसा उसको दे के भेज देंगे, वो प्लेन में नहीं चड़ेंगे, तो ऐसा हमारा प्लेन जिद्दा में उतरेगी, हमारा उम्रा और हज होगा, ऐसे सही प्लेन में चड़ना है, वोई मुसल्मानों के लिए सही होगा, अपना टाइम, अपना ब बेकार हो जाएगी अल्ला जो जवानी और जो बुडापन और जो इलम जो इज़त दिया है हमें बरखरार मुसल्मान रखना है